काफिर का मतलब समझते हैं आप?
सर आप बता दें आप बता दें।
हाँ? नहीं, आप आपने लिखा है और नाम नाम आपने रखा, मैं समझाऊं। मेरा नाम शदाब है, मुझे पता है शदाब का मतलब क्या होता है। मैं आपसे नहीं पूछूंगा, आप बताओ शदाब का नाम क्यों होता है? आपने नाम रखा तो आप मुझे बताइएगा ना कि नाम का मतलब क्या है। आप अपना नाम रख रहे ईश्वर का इनकार करने वाला, ये अच्छा नाम है खराब?
सर मैं अपने ईश्वर का इनकार कर रहा हूँ। सर मैं अपने ईश्वर का इनकार नहीं कर रहा हूँ।
मैं अपने ईश्वर का इनकार कर रहा हूँ, मैं अपने ईश्वर का इनकार नहीं कर रहा हूँ। तो आपका ईश्वर और मेरा ईश्वर अलग है क्या?
नहीं पढ़ा सर।
कुछ नहीं पढ़ा।
है। सुना है।
चलिए पढ़ाई कीजिए, इल्म हासिल कीजिए, पढ़ाई कीजिए। जी काफिर हूँ, आपका कोई स्ट्रीम से रिलेटेड क्वेश्चन है तो आप पूछिए।
जैसे हुज़ूर अ, हुज़ूर को मालूम था तो हुज़ूर ने अ, Quran में लिख दिया।
हुजूर को मालूम था, Allah को मालूम था, इसलिए Allah ताला ने नाजिल किया, ये मैंने बोला।
तो Quran में इंसानियत
हाँ, हुजूर को मालूम था, ये मिर्जा जालिम बोल रहा था आके, ये मिर्जा जालिम बोल रहा था, उसका लॉजिक था ये।
Allah को
<laughs>
अच्छा सर, इंसानियत के बारे में सब कुछ मालूम था ना Allah को तो?
Allah ताला को इंसानियत के बारे में सब कुछ मालूम था। आपका क्वेश्चन क्या है? इस स्ट्रीम से या अलग कुछ क्वेश्चन है आपका?
अलग है सर।
जी पूछिए। मैं अच्छा पहले आप पूछ ले, काफिर हूं आपने लिखा, ये क्यों लिखा है, थोड़ा मुझे समझा दीजिए। काफिर हूं क्यों लिखा है? नाम दिया ना अपना, क्यों लिखा, थोड़ा मुझे जानना है, समझना था थोड़ा आपसे।
जी, जी।
हाँ पूछिए, बोलिए।
सर मेरा मेरा तो मेरे हिसाब से आपके लिए रिश्ता भाई का है, लेकिन आपके हिसाब से मेरा रिश्ता आपके लिए काफ़िर का है, इसलिए लिखा है।
हाँ मेरे हिसाब से तो नहीं है ऐसा, Quran में तो लिखा हुआ है या अय्युहन्नासु इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन व उन्सा, ए इंसानों ने तुम्हें एक माँ और एक बाप से पैदा किया, तो सभी इंसान जो होते हैं वो भाई भाई होते हैं। तो आपने आपने अभी सही से नहीं पढ़ा Islam को, मतलब है कि नहीं? काफिर हूं लिखने का क्या इंटेंशन था, क्या मतलब था?
सर मैंने तो Islam को पढ़ा ही नहीं है ना।
आपने नहीं पढ़ा Islam को, तो ये काफिर वर्ड कहां से आ गया?
मैं तो Islam को पढ़ा ही नहीं था। नहीं पढ़ा और ना पढ़ी।
अगर Islam को पढ़ा ही नहीं है तो काफिर वर्ड का नाम अपना नामांकन घूम क्यों रहे काफिर वर्ड लेकर के?
सुन के आ गया।
आप ये नाम को लेकर के क्यों घूम रहे जब Islam को पढ़ा ही नहीं है?
सुन के आ गया सर।
बस सुना सुनाए तो कल को मैं ले लूंगा नाम किसी का, बोरिस, बोरिस ले लूं या कुछ ऐसा नाम ले लूं, तो आप उसको रख, रख लीजिएगा।
हाँ। तो सर बीच में तो हूँ ना। सर मैं India में रहता हूँ तो इतने मैं तो
हाँ, मैं कल को हुड़ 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 कर दूंगा तो क्या हुड़ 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 नाम रख लीजिएगा अपना?
क्यों रखूँगा? जो मेरे को अच्छा लगेगा वो रखूँगा ना।
हाँ नहीं, कल को मैं अपना एक नाम बोल दूंगा यहाँ पर समीरा, तो समी, हाँ तो वही तो समझाना, अच्छा क्यों लगा आपको ऐसा नाम, यही तो आपको समझाना है।
जो अच्छा लगेगा वो रखूँगा ना, आप मेरे को कुछ भी बुलाते रहो। आपको कन्वीनियंस हो इसलिए।
मुझे कन्वीनियंस नहीं है इससे, मुझे कोई कन्वीनियंस नहीं मिल रही, मुझे क्यों कन्वीनियंस मिलेगी आपके काफिर नाम लिखने से?
हाँ, तो हो सकता है।
काफिर का मतलब समझते हैं आप?
सर आप बता दें।
हाँ नहीं, आप आपने लिखा है और नाम नाम आपने रखा, मैं समझाऊं।
आप बता दें।
मेरा नाम शदाब है, मुझे पता है शदाब का मतलब क्या होता है। मैं आपसे नहीं पूछूंगा, आप बताओ शदाब का नाम क्यों होता है। आपने नाम रखा तो आप मुझे बताइएगा ना कि नाम का मतलब क्या है, बता दीजिए।
सर अगर आप नहीं जानते हैं तो किसी से पूछ लेंगे। अगर कोई जानता है वो बता सकता है तो सुन समझ सुनने और समझने में कोई परेशानी थोड़ी ना है।
हाँ, तो आपने जैसे नाम अपना रख लिया सिर्फ इसी तरीके से, जस्ट लाइक that, मतलब कि आपने कुछ नाम रख लिया, आपको अच्छा लगा, आपने सुन लिया, आपने रख लिया, ठीक है ना। कल को जाकर के कोई नाम दे देगा कुछ, आपको बोलेगा, आपको अच्छा लगे, आप पहले उसको समझ लीजिए तब अपना नाम रखिए, ये मैं चाहता हूँ, ठीक है।
हाँ।
उसके बाद आप नाम रखिए, इंशाल्लाह आप किसी, हाँ समझा, आपको नहीं पता मतलब है ना, आप मतलब आपको नहीं पता काफिर का मतलब है ना, आप इस बात को एक्सेप्ट कर रहे पहले, तब मैं समझाऊंगा।
तो सर समझा दीजिए ना। आप समझा दें, मेरे को कोई इश्यू थोड़ी हाँ, हाँ।
आपको नहीं पता तो आप क्यों नाम रख रहे हैं?
हाँ, चलिए नहीं नहीं।
आप अपना नाम चेंज कर लीजिए पहले, फिर मैं समझाऊंगा। पहले नाम चेंज कीजिए, नाम चेंज करते हैं उसके बाद
सर, बहुत सारे गाने सुनते हैं हम, जिनका मतलब नहीं मालूम होता।
तो नाम चेंज कर लो ना।
हेलो।
अभी तो बोला कि नहीं मालूम पता है, तो मैं नाम चेंज करवा रहा हूँ ना। जो नाम है वही रख लो पहले, उसके बाद हम लोग बात करेंगे।
नहीं।
हाँ,
अरे सर सवाल तो ले लें।
सवाल नहीं लेंगे, पहले आप काफिर हूँ वाला नाम हटा दे, क्योंकि आपको जब मतलब ही नहीं पता तो हम लोग कैसे सवाल ले आपका। पहले नाम का मतलब पहले तो पता रहना चाहिए ना, और जब मतलब नहीं पता तो फिर ऐसे लोग से कि जिसको कुछ समझ ही नहीं आ रहा है, जिस जो जिधर उधर जिधर भी घूम रहा है, उसको हम क्या समझाएं। आपको सवाल का जवाब भी देंगे तो आप बोलेंगे, फिर अगला स्ट्रीम में आके बोलिए कि आपको नहीं समझ में आ रहा, मैं जो भी मैं कुछ भी कर रहा हूँ, तो इसको क्या बोला जाएगा ऐसा चीज को, समझ रहे? तो इसलिए मैं सब बोल रहा हूँ कि थोड़े से
सर और भी लोग सुन सुन तो डिसाइड कर लेंगे कर लेंगे।
पे आप अपना नाम अगला बार से बदल सकते, ठीक है ना। काफिर का मतलब होता है Allah का इनकार करने वाला, Islam का इनकार करने वाला और Allah का इनकार करने वाला, ठीक है ना।
हाँ, हाँ।
तो अगर Allah ताला, जो कि ईश्वर बोला जाता है हिंदी में या गॉड बोला जाता है इंग्लिश में, अगर कोई खुदा है तो उसका आप क्यों, आपको ऐसा लग रहा है कि मैं ऐसा नाम रखूंगा तो बहुत ही अच्छा काम कर रहा हूं, मैं बहुत ही अच्छा नाम कर रहा हूं, मैं पापा कहते हैं बहुत ही बड़ा नाम करेगा वाला, क्यों आपको लग रहा है ऐसा कि बहुत बड़ा नाम कर रहे हैं आप? हम्म अगर आप ईश्वर का इनकार कर रहे हैं, ये चीज अपना नाम रखे, तो क्या अच्छा नाम है या बुरा नाम है?
नहीं।
आपसे मैं सिंपल क्वेश्चन कर रहा हूँ। आप अपना नाम रख रहे हैं ईश्वर का इनकार करने वाला, ये अच्छा नाम है या खराब?
सर मैं अपने ईश्वर का इनकार कर रहा हूँ। सर मैं अपने ईश्वर का इनकार नहीं कर रहा हूँ।
मैं अपने ईश्वर का इनकार कर रहा हूँ। अच्छा, अभी उल, उल्टा बोल दिया था वही।
आप कर रहे होगे, मैं नहीं कर रहा हूँ।
मैं मैं अपने ईश्वर का इनकार नहीं कर रहा हूँ, तो आपका ईश्वर और मेरा ईश्वर अलग है क्या? आपको क्या लगता है? मेरा ईश्वर और आपका ईश्वर अलग है, मतलब अलग अलग ईश्वर, अलग अलग सिस्टम ना, एक आ, आपको अलग बनाने वाला अलग, मुझको बनाने वाला अलग, ऐसा तो नहीं है।
अच्छा, एक ही ईश्वर है। सर मेरा ईश्वर आप ही का ईश्वर है ना।
तो जो ईश्वर को मैं मान रहा हूँ उसी को आप भी मान रहे हैं, ठीक है ना। हो सकता है कि आपका मीनिंग मतलब थिंकिंग का ये है कि इस तरीके का होगा।
सर मेरा ईश्वर आपका ईश्वर है ना।
नहीं, नहीं, जो आपका थिंकिंग होगा कि इस तरीके से उसको इबादत किया जाएगा, मेरा थिंकिंग होगा कि इस तरीके से किया जाएगा और मैं अलग से मानता हूँ, लेकिन फिर भी ईश्वर तो ईश्वर है ना, तो आप ऐसा नाम क्यों रख रहे हैं? मेरा ये सवाल है। Why are you putting such a name? क्यों आप ऐसा नाम रख रहे हैं? क्या आपको कुछ लोगों ने इतना ज्यादा नफरत आपके अंदर भर दिया है कि आपको ये भी नहीं समझ में आ रहा है कि मैं अपना नाम कैसे सही से रख सकता हूँ? समझ रहे? इसलिए मैं बोल रहा हूँ मेरे भाई, भाई बोल रहा हूँ, देखो भाई बोल रहा हूँ, आप भले Kaafir लिखा लेकिन मैं आपको बोल रहा हूँ मेरे भाई आप समझिए, पहले पढ़िए उसको। लोगों से नफरत करने से कुछ फायदा नहीं होगा, लोगों से नफरत करने से कोई फायदा नहीं होने वाला। आप लोगों से प्रेम कीजिए, प्यार कीजिए, इंशाअल्लाह लोगों को समझिए। अगर लोग आपसे अलग भी है, मैं अलग हूं आपसे, मैंने टोपी पहना, मैं अलग हूं ना आपसे, तो आप जानिए कि क्यों इसने टोपी पहना है, इसके ऊपर आपको मुझसे नफरत करने की जरूरत नहीं है, है कि नहीं?
हुँ।
और आपको ये लिखने की जरूरत नहीं कि मैं Kaafir हूँ, ठीक है।
अगर नफ़रत करता तो आता क्यों?
बहुत लोग आ सकते हैं, मिर्जा जालिम आके गया अभी, वो नफरत ही करता है, आ सकते क्यों?
अगर नफ़रत कर सर मैं तो नहीं करता।
अगर कोई आपका नाम बता रहा है कि आप इस तरीके का नाम इसलिए रखना चाहते हैं क्योंकि आप किसी को बताना चाह रहे हैं कि मैं आपसे, आपके अगेंस्ट हूँ या आपके धर्म के अगेंस्ट हूँ, समझ रहे हैं ना? तो ये चीज आपको बता रहा है और मैं ये बता रहा हूँ इसलिए आपको क्योंकि आपको समझ में आए।
नहीं, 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 नहीं। नहीं सर, आप गलत कह रहे हो।
चलिए आप क्वेश्चन आप कर लीजिए, अब आप क्वेश्चन कर लीजिए, मैं ताकि मैं आगे,
मैं तो इसलिए आया हूँ, या तो मैं आपको कन्विंस कर लूँ या आप मुझे कन्विंस कर लो।
ठीक है। आप कैसे मुझको कन्विंस करना चाहते हैं, कन्विंस कीजिए।
हाँ, तो सवाल करूँ सर?
आप अपने धर्म की तरफ कन्विंस करना चाहते हैं मुझे?
नहीं, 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 ट्रुथ की तरह।
नहीं आ, अच्छा, ट्रुथ की तरफ कन्विंस करना चाहते हैं। तो आपको अपना धर्म ट्रुथ नहीं लगता?
हाँ जी।
ट्रुथ लगता है ना आपको अपना धर्म, तो आपको ऐसा डर क्यों लगा ऐसा कि धर्म नहीं बोलने से मुझे डर लग रहा है?
जी?
ऐसा क्यों डरने की जरूरत नहीं है। आप अपने धर्म को ट्रुथ मानते हैं ना?
हाँ, मानता हूँ।
क्या हुआ?
हाँ।
हाँ, तो ऐसे बोलिए कि मैं अपने धर्म की तरफ कन्विंस करना चाहता हूँ।
मानता हूँ मानता हूँ।
कन्विंस क्यों नहीं? कन्विंस कर लीजिए, क्या दिक्कत है? आपकी बात अच्छी लगेगी तो कन्विंस हो जाऊंगा।
नहीं सर, मेरे धर्म में इतनी आज़ादी है कि बिलीफ बिलीफ सबका अलग-अलग हो सकता है।
हाँ, कुछ भी मान सकते हैं, कुछ भी मान सकते हैं, ये आजादी है आपके धर्म में, है ना? ये आप कहना चाह रहे हैं। तो मुझे आप गलत क्यों बोल रहे हो?
नहीं सर, कुछ भी नहीं मान सकते।
मैं कुछ मान रहा हूँ या मैं कुछ खा रहा हूँ तो मुझे गलत क्यों बोलते हैं?
नहीं।
अगर आजादी इतनी ही थी तो मुझे कुछ खाने और मुझे कुछ मानने क्यों नहीं दे रहे आप? हाँ, कहाँ आजादी, कैसी आजादी की आप बात कर रहे हैं?
हाँ, अब आपने बिल्कुल सही बात कही।
हम्म।
यहाँ आज़ादी है, आप क्या खाते हो ये आपका खुद का निर्णय है। आप क्या पहनते हो ये आपका निर्णय है।
हम्म।
आप कैसे रहते हो ये आपका निर्णय है।
हम्म। हम्म।
ठीक है ना सर? कोई बाँध के नहीं चलता है कि ऐसे ही रहना है।
तो बांधा जाता है लोगों को।
मेरे यहाँ पगड़ी बाँधने वाले भी हैं।
आपको भी पता है ये, आपको भी पता है ये झूठ है आपकी तरफ से, और मुझे भी पता है ये झूठ है आपकी तरफ से, ठीक है।
हुँ।
चलिए, इस स्ट्रीम के रिलेटेड कोई क्वेश्चन है आपको कन्विंस करना है अगर अ, अपने धर्म को लेकर, चलिए कन्विंस कीजिए, मैं वेट करूंगा क्योंकि ये आपका बहुत टाइम ऐसे भी पार हो चुका है।
नहीं, ये सच है। सर मेरा तो वो सवाल था, मैं आपको बहुत ज़्यादा कन्विंस करने नहीं, मेरा सवाल था उसका जवाब लेने आया हूँ बस।
जल्दी।
जी जी चलिए सवाल ही कर लीजिए। आप कन्विंस नहीं कर सकते अपने धर्म के तरफ, आप ये मान रहे, चलिए आप नहीं कन्विंस कर सकते, अब आप पूछिए सवाल।
कहें तो सवाल पूछें। मैं शायद उतना पढ़ा नहीं हूँ अपने धर्म को।
चलिए कोई दिक्कत नहीं है, आपने Islam को तो पढ़ा है ना?
नहीं पढ़ा सर।
कुछ नहीं पढ़ा।
है। सुना है।
चलिए पढ़ाई कीजिए, इल्म हासिल कीजिए, पढ़ाई कीजिए। हमारे चैनल IRPC india को सब्सक्राइब करें और बेल बटन पर क्लिक करें ताकि हमारा सारा वीडियो आप तक ज़रूर पहुंचे।